हरे कृष्णा, radhe radhe. आप सब कैसे हैं? आप सब बिहारी जी की कृपा से सब अच्छे ही होंगे। तो मेरे पास में काफी सवाल आए थे कि लड्डू गोपाल जी की सेवा कैसे होती है, कैसे करनी चाहिए, क्या-क्या नियम होते हैं, क्योंकि काफी सारे लोग हैं जो लड्डू गोपाल जी की सेवा तो करते हैं परंतु उनको नियम का नहीं पता होता है। तो उसी विषय में आज की ये जो वीडियो है तो मैं आपको बताऊंगी। देखो, वैसे तो हिंदू धर्म के अनुसार भगवान श्री कृष्णा को सब लोग आजकल घर में पूज रहे हैं, ठीक है। कहीं इन्हें लड्डू गोपाल जी के रूप में पूजा जाता है तो कहीं इनकी पूजा कान्हा जी के रूप में होती है, कहीं भगवान जी के रूप में होती है। और लड्डू गोपाल भगवान का बाल रूप माना जाता है, जिनकी सेवा ठीक उसी प्रकार होती है जैसे कोई नवजात शिशु का पालन पोषण करते हैं। जैसे एक नवजात शिशु होता है, उसको हर चीज की सुविधा कि कैसा कपड़ा होना चाहिए, कैसा है, कोई चुभने वाला तो नहीं है, हर चीज की सुविधा होनी चाहिए। अगर लड्डू गोपाल जी आपके भी घर में विराजते हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें और नियम का नियम सुने, उनका क्या-क्या नियम होते हैं लड्डू गोपाल जी के, कैसे कैसे उनकी सेवा होती है, कैसे कैसे उनको पालन पोषण किया जाता है। अब आप कहोगे ठाकुर जी तो, तो भगवान है, उनको बच्चे की तरह क्यों? क्योंकि भगवान ने खुद ही ये चीज बोली है कि मुझे जिस भाव से आप लोग रचोगे मैं उसी भाव से आपके समक्ष रहूंगा। द्रौपदी जी ने बहन के रूप, भाई के रूप में उनको अपना बनाया था, तो उन्होंने अपने भाई का, जब द्रौपदी की साड़ी उतरी थी तो अपने भाई का कर्तव्य निभाया था। अर्जुन ने कान्हा जी को सखा के रूप में करा था, मीरा ने पति के रूप में किया था, ठीक है। तो सबने अपने अलग-अलग, जितने भी भक्त रहे हैं सबने अलग-अलग अपने कान्हा के साथ में रिश्ता बनाया है। माँ यशोदा, माँ यशोदा का तो पुत्र थे, ठीक है। तो हर चीज का एक अलग-अलग नियम होते हैं, ठीक है। तो देखो आ, पहले जो जैसे होता है कि प्रथम तो यह बात मन में बैठाना बहुत आवश्यक है कि जिस भी घर में लड्डू गोपाल जी हैं का प्रवेश हो जाता है, वहां घर घर लड्डू गोपाल जी का, वह घर लड्डू गोपाल जी का होता है। जिस घर में भी ना, जैसे मान लीजिए जब भी आप कभी वृंदावन गए हो, ठीक है, वृंदावन गए हो और आप लड्डू गोपाल जी को ला रहे हो, तो अब जैसे आपको पता है कि हम आज लेकर आएंगे लड्डू गोपाल जी को, ठीक है, या कल लेकर आएंगे, तो एक दिन पहले आप अपने घर को सजाओ। जैसे एक छोटे बच्चे के लिए आप लोग नहीं सजाते हो कि हाँ भाई हमारे कल बेबी हु, आज बेबी हुआ है तो कल बच्चा आएगा उसके welcome के लिए, तो ऐसे ही लड्डू गोपाल जी के welcome के लिए घर में बलून लगाओ, जो जो आप लोग करते हैं वह सब करके फिर जब वृंदावन जाए या कहीं से भी लड्डू गोपाल जी लाए, उनका welcome कीजिए, अच्छे से कीजिए, ठीक है। और यह भाव निकाल दे कि वह मतलब वह एक मूर्ति है या फिर एक विग्रह है, जी नहीं। अब जब वो आपके घर में विराजमान हो गए हैं तो आप अपने मन में ये चीज डाल लें कि वो अब से आपके घर के सदस्य हैं, ठीक है। कोई ये नहीं है कि अब उनको एक तरफ मंदिर में बैठा दिया तो अब उनसे आपका कोई मतलब नहीं है, जी नहीं। उनके लिए एक अच्छा सा स्थान देखें और उस स्थान पे उनके लिए अच्छा कपड़ा बिछाए सॉफ्ट, जिसपे उनको कष्ट ना हो बिल्कुल भी बैठने में, ऐसे ही उनके लिए कपड़े लाएं। और कपड़े भी सूती, जैसे गर्मी है तो सूती कपड़े पहनाए, कॉटन के कपड़े पहनाए, जिससे कि लाला को गर्मी का एहसास ना हो और शरीर पे कपड़ा बिल्कुल भी चुभे ना, ठीक है। जब भी आप अपने बाबू को लेके आते हैं तो ये बात का विशेषतर ध्यान रखें। सेकेंडली हो जाती है कि लड्डू गोपाल आपके परिवार के सदस्य हैं। सत्य तो यह है कि अब आपका परिवार लड्डू गोपाल जी का परिवार है और लड्डू गोपाल जी को परिवार का एक सदस्य का स्थान दें। कैसे स्थान देंगे कि आप अब अपने लड्डू गोपाल जी को किस रूप में लेके आए हैं, भाई के रूप में लेके आए हो, बेटे के रूप में लेके आए हो, सखा के रूप में लेके आए हो, किसी भी रूप में आप लेकर आए हैं तो उस रिश्ते को आप भरपूर तरीके से निभाएं। ऐसा नहीं है मान लीजिए हम लेकर आ गए हैं और उनकी कोई देखभाल नहीं हो रही है, बेचारे बैठे हैं वो, ना उनको सुबह कोई पानी है, ना खाना है, ना कुछ है, तो ये सब चीजें भी बहुत गलत होती हैं। फिर इन चीजों का उल्टा प्रभाव होने लग जाता है, ये सबको ही पता है। मान लीजिए अब शिशु है, एक शिशु पैदा होता है तो एक शिशु पैदा हो जाता है, जब शिशु पैदा होता है तो उसका कितना देखभाल होती है कि रात में जग जाएगा, फिर उसको दूध देना पड़ेगा, रोएगा, बहुत सारी चीजें माँ को झेलनी पड़ती हैं बच्चे होने पे। ऐसे ही लड्डू गोपाल जी का है, जब लाला को भूख लगे तो उनको दो, ठीक है। और रात में जब भी आप सुलाओ उनको तो उनके पास में पानी और लड्डू हो तो लड्डू रख दीजिए, और ठंड है तो कुछ ना कुछ उनके पास में ड्राई फ्रूट्स होने ही चाहिए, ठीक है। तो ये चीज का विशेषतर ध्यान रखें। अब मैंने बहुत सारे लोगों के यहाँ भी देखे लड्डू गोपाल जी रखे रहते हैं, छोटे छोटे लड्डू गोपाल जी हैं और बेचारे इतने काले हो गए हैं, काले, और ना उनको पानी देना है, ना कुछ देना है, ना भोग लगाना, बस ये होता है कि जी हमारे घर में ठाकुर जी विराजमान है। जब आपके आप अपने घर के अंदर बैठ के खाना खा रहे हो, एक थाली में खाना सजा रहे हो और खुद खा रहे हो और लड्डू गोपाल जी को आप भोग नहीं लगा रहे हो। एक तो होता है कि हमारे पास में खाना है नहीं तो हम अपने ठाकुर जी को भोग नहीं लगा पा रहे हैं, ठीक है, पर परंतु जब तुम्हारे पास में हर चीज है, हर चीज आप खा रहे हो, पी रहे हो, तो ठाकुर जी के लिए क्यों नहीं है? ये चीज तो गलत है ना।
तो फिर ऐसे दिखावा भी नहीं दिखाना चाहिए, ठीक है। फिर परिवार के, और तीसरा है परिवार के सदस्यों की आवश्यकताओं के अनुसार ही लड्डू गोपाल जी की सभी चीजों का ख्याल रखना चाहिए। आप मान लीजिए आप अपने बच्चे के लिए लेकर आ रहे हैं फ्रॉक या कपड़े लेके आ रहे हैं, तो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी के लिए खरीदे। और मान लीजिए लड्डू गोपाल जी छोटे हैं तो उनके कपड़े आप नहीं खरीद सकते, तो उनके लिए कोई अच्छा सा कॉटन का कपड़ा लाइए और फिर घर में आके उनके लिए वस्त्र बनाइए। और मान लीजिए आप चीज लेकर आ रहे हो तो लड्डू गोपाल जी के लिए भी लेकर आइए, या फिर कुछ भी मिठाई लेकर आ रहे हो तो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी के समक्ष रखिए। तो हर चीज में सबसे पहले आपके घर के जो ठाकुर जी हैं वही पूज-, पूजनीय होंगे और उन्हीं को ही सब कुछ, जैसे कुछ भी लेकर आते हो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी के सामने ही आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। फोर्थ है लड्डू गोपाल जी किसी विशेष तामझाम के नहीं, आपके प्रेम के और आपके भाव के भूखे होते हैं। उनको जितना प्रेम जितना भाव अर्पित किया जाता है उतना ही वह आपके होते जाते हैं। ठाकुर जी के लिए ये नहीं है कि आपने ये किया वो किया और हम ठाकुर जी के लिए लाएंगे, लेकिन मन के अंदर प्रेम ही नहीं है, तो फिर उन सब चीजों का कुछ फायदा नहीं होता, ना ही कुछ आपको करने की जरूरत है, क्योंकि ठाकुर जी इन सब चीजों से खुश नहीं होते। ठाकुर जी भाव से खुश होते हैं, वो अपने भक्त के भाव देखते हैं कि ये मुझसे कितना प्रेम करता है और कितना मेरे को चाहता है, ठीक है। इन सब चीजों का विशेषतर ध्यान रखें। और प्रतिदिन जैसे लड्डू गोपाल जी आ जाते हैं उनको स्नान कराना चाहिए डेली। मान लीजिए कभी ऐसी कोई दिक्कत हो, जैसे आपकी तबीयत ज्यादा खराब है, आप नहीं करवा सकते हो, कपड़े नहीं बदलवा सकते हो, तो हल्का सा यमुना जल लीजिए और यमुना जल, अ, ठाकुर जी पे मतलब छींटे मार के और उनको बैठा दीजिए और उनसे क्षमा याचना कर लीजिए कि ठाकुर जी आज मैं आपका, अ, श्रृंगार या स्नान नहीं करा पाऊंगी। और ठाकुर जी को एक चीज और, ठाकुर जी को एक नाम दीजिए, जैसे आप अपने बच्चों का नाम रखते हैं ना अच्छे अच्छे, ऐसे अपने ठाकुर जी का भी नाम रखिएगा, ठीक है। तो स्नान कराना चाहिए। स्नान कराने के लिए इस बात का विशेषता ध्यान रखें कि जिस प्रकार घर का कोई सदस्य सर्दी या सर्दी या गर्म पानी में, मतलब सर्दी या गर्मी में जैसा पानी यूज होता है उसी तरीके से पानी को यूज करना चाहिए। मान लीजिए सर्दी है तो, आ, तो निवाए पानी से ठाकुर जी को नहलाना चाहिए। गर्मी आ गई है तब भी इतना ठंडा पानी नहीं नहलाना चाहिए ठाकुर जी को, क्योंकि बच्चा जो है वो छोटू है। तो इसीलिए नवजात शिशु के अनुसार से हमारा गर्मी भी आ जाती है तब भी हम पानी को देखते हैं उंगली लगा के कि ठंडा ज्यादा है तो उसको हल्का बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से हम लोग पानी को गर्म कर लेते हैं। इसी तरीके से गर्मी है तब भी हल्का गुनगुना पानी हो और ठंडा है तो भी पानी हमेशा निवाया होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में ठाकुर जी को दूध दीजिए, पानी दीजिए, ठीक है। नहलाने के बाद में इस तरीके से आप इनकी सेवा करें। और हाँ, जिस प्रकार आप लोगों को भूख लगती है उसी प्रकार लड्डू गोपाल जी को भी भूख लगती है। उनका भोजन, ये चीज का ध्यान रखें, हमेशा सात्विक होना चाहिए। सुबह का नाश्ता, शाम की चाय, नाश्ते आदि का ध्यान रखें। घर में कोई घर घर में कोई भी खाने की वस्तु आए तो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी का हिस्सा उसमें से अवश्य निकलना चाहिए, ठीक है। सुबह जैसे ठाकुर जी उठ जाते हैं तो सबसे पहले ठाकुर जी को उठते के साथ ही उनका आचमन कराएं। आचमन का मतलब है ठाकुर जी का मुंह साफ करें, हाथ साफ करें और पैर वैर साफ करके उसके बाद में ठाकुर जी को थोड़ी देर ऐसे ऐसे कर करके उनको वो कराएं। और फिर उसके बाद में आप इनको दूध दीजिए, पानी दीजिए। उसके बाद में इनको दूध पानी पिला के फिर उनका स्नान कराइए। स्ना-, स्नान से पहले इनकी मालिश करिए, जैसे कि मैं कर ही रही हूँ। इनकी मालिश करने के बाद में आप इनको 10 से 15 मिनट ऐसे छोड़ दीजिए, जिससे कि शरीर में तेल, अ, बैठ जाए। और फिर उसके बाद में आप ठाकुर जी को जब स्नान करा देंगे, फिर दोबारा से आपके घर में जो भी नाश्ता बना है, पराठा, आलू, रोटी, जो भी आपको बनी है, फिर वो अपने ठाकुर जी को भोग लगाइए। उसके साथ में उनको दूध दीजिए। फिर ठाकुर जी को अच्छे से जहाँ भी उनका स्थान है वहाँ बैठा दीजिए। फिर लंच में इनको दीजिए, आ, जो भी आप खाना बनाते हैं, खाना सात्विक होना चाहिए, प्याज लहसुन नहीं होना चाहिए उसके अंदर। और फिर ठाकुर जी जब, जब ठाकुर जी का लंच का भोग लग जाए, फिर उसके बाद दो ढाई के आसपास ठाकुर जी को शयन करा देना चाहिए। सुलाने के, सुलाना मतलब इसलिए सुलाना चाहिए क्योंकि बाबू छोटा है तो नींद आ जाती है। और फिर बाबू को सुलाने के बाद डेढ़ से दो घंटे का शयन कराना चाहिए बाबू को। फिर उसके बाद में बाबू को उठा के आचमन करा के फिर उसे दूध पानी दीजिए, जो भी आप खिलाते हैं वो आप खिलाइए। फिर उसके बाद में बाबू को ऐसे बैठाइए और टीवी भी चलाइए। ऐसी चीजों का प्रबंध जरूर रखें कि जहाँ पे ठा-, ये ठाकुर जी जो है वो बोर ना होए। और फिर उसके बाद में आप डिनर की तैयारी कराइए, डिनर खिला के ठाकुर जी को। फिर उसके बाद में जब आप लाला सोए, लाला को सोते समय कोई ना कोई कहानी सुनाइए, इनके भक्तों की कहानी सुनाइए। और फिर उसके बाद में ठाकुर जी को दूध पानी पिला के फिर शयन करा देना चाहिए। फिर उनके बाद में इनको, आ, इनके पास में ड्राई फ्रूट्स या फिर दूध, दूध नहीं पानी और ये सब आप रख सकते हैं, जिससे कि लाला को भूख लगे तो ये अपने आप से पा सके, क्योंकि रात में आप तो उठ के देखोगे नहीं। और अगर आपके भाव बहुत अच्छे हैं ठाकुर जी के लिए तो आपको पता चल जाएगी कि मेरे ठाकुर को भूख लगी है, ठीक है। तो इन चीजों का विशेषतर ध्यान रखें। और दूसरी चीज है, मौसम के अनुसार ठाकुर जी के कपड़ों का हमेशा ध्यान रखें। अब गर्मी है तो गर्मी के लिए सूती कपड़े लेकर आए, कॉटन के कपड़े लेकर आए, ऐसे कपड़े लेकर आए जो चुभे ना लाला को। और सर्दी आ रहा है, सर्दी के अनुसार ऊनी कपड़े पहनाएं इनको, ठीक है, गर्म कपड़े पहनाएं। और हाँ, लड्डू गोपाल जी को खिलौने बहुत प्रिय हैं, वो खिलौनों से बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, खिलौनों से तो वो हमेशा खेलते हैं। तो इसीलिए इनके लिए जब भी कभी बाहर घूमने के लिए जाएं तो इनके लिए अवश्य खिलौना लेकर आए, ठीक है। और एक चीज और, जिस परिवार के सभी सदस्य आपस में एक दूसरे से कोई रिश्ता होता है, वैसे ही लड्डू गोपाल जी से रिश्ता होना चाहिए। मैंने भी आपसे कहा था कि जैसे कि भाई का, मित्र का, पुत्र का, किसी भी एक रिश्ता जरूर होना चाहिए ठाकुर जी का, ठीक है। तो इन चीजों का विशेष ध्यान रखिए, ठीक है। और हाँ, यूं तो सब प्रत्येक जन्माष्टमी पर लड्डू गोपाल जी की पूजा धूमधाम से करते हैं, किंतु आपके आप जिस भी तिथि पर ठाकुर जी को लेकर आए हैं, मान लीजिए कभी भी आप ठाकुर जी को लेकर आए हैं, अब ठाकुर जी को एक साल हो गया है, तो ठाकुर जी का जन्मदिन भी उसी तरीके से मनाएं जैसे आप अपने बच्चों का मनाते हैं, उसी तरीके से मनाएं ठाकुर जी का जन्मदिन जैसे अपने बच्चों का मनाते हैं। अच्छे से धूमधाम से केक लाइए और जो जो भी वो सब होता है वो सब उसी तरीके से अपने ठाकुर जी का जन्मदिन मनाइए, ठीक है। तो इन सब चीजों का विशेषतर ध्यान रखना चाहिए हमें ठाकुर जी का। और जब आप अपने ठाकुर जी का इतना ध्यान रखने लगेंगे तो ठाकुर जी भी आपका ध्यान रखेंगे और फिर उसके बाद में देखना कि आपके साथ में कितने कितने सारे चमत्कार होते हैं, ठीक है। और चमत्कार ऐसे ही नहीं होते कि आपने लड्डू गोपाल जी लेकर आए और आपने बैठा दिए, विराजमान करा दिए और उसके बाद में आप पूछ ही नहीं रहे हो उनको। मैंने कितने घर ऐसे देखे हैं कि ठाकुर जी बैठे हैं, बिल्कुल ब्लैक हो गए हैं, ना उनको भोग लगाते हैं ना उनको पानी देते हैं। तो ये सब चीजें देखो गलत होती है, पाप पाप होता है। फिर या तो फिर आप रखो मत, और रखे हो तो आप उनकी सेवा अच्छे से करो। तो यही चीजें हैं। तो आप आप ठाकुर जी लाने की सोच रहे हो तो जरूर लेकर आइए। और सेवा के नियम मैंने आपको बता ही दिए हैं। और ठाकुर जी को प्रेम करिए, भाव से उनको प्रेम करिए, बहुत लाड लड़ाइए, बहुत बहुत आनंद आता है। और देखिए ठाकुर जी की सेवा में ना बिल्कुल भी ये मत सोचना कि बोझ है। ठाकुर जी की सेवा जो है ना बिल्कुल प्रेम से करिएगा, एकदम प्रेम से, कि कोई क, वो नहीं कि मुझे अब ऐसा कोई बोलेगा वैसा कोई बोलेगा, मैं कैसे टाइम निकालूं। बहुत सारी लोगों की ये भी वो होती है, तो इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगी। तो हरे कृष्णा, radhe radhe, जय श्री राधे।